Hi friend, welcome to my channel SK Sonu tech world. Friend, इस वीडियो के माध्यम से हम आपको पीजी फर्स्ट सेमेस्टर 2022 का जो एडमिशन का प्रक्रिया चल रहा है, यानी कि जो एडमिशन के लिए ऑनलाइन हो रहा है, उसका मेरिट लिस्ट कब तक जारी हो सकता है, कितने सब्जेक्ट में कितना सीट अवेलेबल है, सारी जानकारी एक एक करके इस वीडियो के माध्यम से हम आपको बताने वाले हैं।
अगर आप भी BIHAR D.EL.ED में एडमिशन लिए हैं, चाहे आप फर्स्ट ईयर में हो चाहे आप सेकेंड ईयर में हो, और सोच रहे हैं कि कौन सा बुक पढ़ें, तो हम आपको एक बहुत ही अच्छी प्रकाशन का बुक सजेशन करेंगे जो कि Shri Vinod Pustak Mandir द्वारा जारी किया जाता है। यह पूर्णतः नए सिलेबस पर आधारित है। आप यहाँ देख सकते हैं समाज शिक्षा और पाठ्यचर्या की समझ देख सकते हैं D.EL.ED BIHAR के नवीनतम पाठ्यक्रमानुसार। चलिए मैं आपको इसमें कुछ दिखा दे रहा हूं। आप पहले यहाँ भूमिका देख पाएंगे, उसके बाद आप आगे देख पाएंगे। यहाँ पर आपको सिलेबस देखने को मिल जाएगा, उसके बाद आपको यहाँ विषय सूची देखने को मिल जाएगा। चलिए मैं आपको आगे और कुछ यहाँ पर दिखाता हूँ। देखिए फ्रेंड, आप लोग यहाँ देख सकते हैं कितनी आसान भाषा में समझाया गया है बच्चे तथा बचपन, हर बात को बारीकी से इसमें समझाया गया है। यह आपको फुल सेट में मिल जाएगा, चाहे आप फर्स्ट ईयर में हो चाहे आप सेकेंड ईयर में हो। तो आज ही इस बुक को खरीदें और अपनी तैयारी को मजबूत करें। सबसे बड़ी बात यह है कि यह आपको FLIPKART और AMAZON पर भी मिल जाएगा, जहां से आप इसको आसानी से खरीद सकते हैं। लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप खरीद करके अपने तैयारी को मजबूत कर पाए।
चलिए फ्रेंड, आते हैं अपने पॉइंट वाली बात पर। फ्रेंड, आप सभी को बता दूं कि Jayaprakash university Chhapra PG first semester 2022 के लिए एडमिशन की प्रक्रिया चल रही है, यानी कि आज अंतिम तिथि है अप्लाई करने के लिए। आप 3 मार्च 2022 तक अप्लाई कर सकते हैं पीजी में एडमिशन के लिए। ये बातें आप सभी को समझ में आ चुकी होगी। चलिए फ्रेंड, अब हम आपको बताते हैं 17 विषयों में पीजी स्तर की पढ़ाई की सुविधा है जेपी यूनिवर्सिटी में। जेपी विश्वविद्यालय के अलावा विश्वविद्यालय अंतर्गत छपरा के कुल 5 तथा सिवान के 3 और गोपालगंज जिले के एक अंगीभूत कॉलेजों में पीजी स्तर की पढ़ाई की सुविधा है, जबकि इसके अलावा सिर्फ राजेंद्र कॉलेज छपरा एवं जगदम कॉलेज छपरा में ही कुल 16 सब्जेक्ट में पीजी की पढ़ाई की सुविधा है। चलिए फ्रेंड, मैं आपको बता दूं कि पीजी में एडमिशन के लिए विश्वविद्यालय में कितना कितना सीट है, यानी कॉलेज में कितना कितना सीट है। फ्रेंड, आप सभी को बता दूं कि फिजिक्स में तीन सौ चौरासी, केमिस्ट्री में एक सौ बानवे, मैथ में पाँच सौ बावन, जूलॉजी में तीन सौ चौरासी, बॉटनी में दो सौ आठ, Hindi में दो सौ चालीस, English में एक सौ बानवे, Sanskrit में एक सौ चौवालीस, उर्दू में दो सौ आठ, हिस्ट्री में छः सौ चालीस, इकोनॉमिक्स में एक सौ चौवालीस, साइकोलॉजी में चार सौ बत्तीस, फिलोसफी में छियानवे, पॉलिटिकल साइंस में चार सौ अस्सी, ज्योग्राफी में एक सौ चौवालीस, कॉमर्स में एक सौ बिरासी तथा होम साइंस में चौंसठ सीट अवेलेबल है। फ्रेंड, आप सभी को बता दूं कि पीजी में चौंसठ सीट अवेलेबल है। वहीं छपरा के जेपीएम कॉलेज प्रमंडल का एकमात्र कॉलेज है जहां सिर्फ एक सब्जेक्ट होम साइंस से पीजी की पढ़ाई होती है। यहां मात्र चौंसठ सीट अवेलेबल है। एडमिशन के लिए छपरा समेत सीवान और गोपालगंज के छात्राएं भी यहां आवेदन करती है। तो फ्रेंड, इस तरह से आप सभी समझ चुके होंगे कि किस सब्जेक्ट में कितना सीट अवेलेबल है जेपी यूनिवर्सिटी में। चलिए फ्रेंड, अब हम आपको बताते हैं कि कब तक आ सकता है आपका मेरिट लिस्ट में नाम। फ्रेंड, आप सभी को बता दूं कि उम्मीद है कि 15 मार्च के पहले आप सभी का मेरिट लिस्ट तैयार हो जाएगा, क्योंकि आप सभी को मालूम है कि अभी तो आवेदन ही लिया जा रहा है, उसके बाद आवेदन की जांच होगी। जो भी आपका मेरिट लिस्ट जारी होगा आरक्षण रोस्टर के अनुसार ही जारी होगा। जैसे कि S T, S C, O B C, E B C, आप सभी जिस कैटेगरी में आते हैं उसी कैटेगरी के अनुसार आपका मेरिट लिस्ट जारी होगा। फ्रेंड, मुझे उम्मीद है कि यह जानकारी आप सभी को समझ में आई होगी। तो कृपया वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी को दबा दें ताकि आने वाली और जानकारी आपको सबसे पहले मिले। फ्रेंड, फिर मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।